गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, मैं हूं अल्पेश जैन, आप सभी का स्वागत है हमारे एक और नए वीडियो में। तो जैसा कि कल अपन ने पढ़ा था कि मैट्रिक्स क्या है, उसके टाइप्स क्या-क्या हैं और उसकी प्रॉपर्टीज। और मैंने कल आपको एक क्वेश्चन दिया था सिंगुलर मैट्रिक्स के लिए। तो चलिए देखते हैं, जिसको बना है आप मिलाना और जिसको नहीं बना है तो समझना। देखिए क्वेश्चन दिया गया था आपको कि for what value of x matrix A is singular. तो सिंगुलर मैट्रिक्स की मैंने आपको कंडीशन बताई थी कि उसका जो डिटर्मिनेंट होगा वो जीरो होना चाहिए। तो चलिए ठीक है, देखते हैं उसका अपन डिटर्मिनेंट जीरो करते हैं। उसको मैं आपको खोलना बताता हूं कि भाई अपन डिटर्मिनेंट की वैल्यू फाइंड कैसे करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो डिटर्मिनेंट के अंदर लिखो उसे, मैंने डिटर्मिनेंट के अंदर लिखा, क्या क्या लिखा जाएगा भाई, थ्री माइनस एक्स टू और minus two, two four minus x minus four और two one minus one minus x. इसकी जो वैल्यू होगी वो जीरो होनी चाहिए। ठीक है, चलिए अपन इसको अब सॉल्व करके देखते हैं। देखिए आप ये देखिएगा कि मैं सॉल्व कैसे करता हूँ। ठीक है, सबसे पहले थ्री माइनस एक्स लिखेंगे। देखिए सबसे पहली बात कि आप डिटर्मिनेंट को किसी भी रो या किसी भी कॉलम के रिस्पेक्ट में ओपन कर सकते हो। मैं रो वन के रिस्पेक्ट में ओपन करूंगा, आप रो टू के में कर लें, रो थ्री में कर लें, column one, column two, column three, किसी के भी रिस्पेक्ट में ओपन कर सकते हो, आंसर आपका सेम आएगा। तो मैं रो के फर्स्ट, फर्स्ट रो के रिस्पेक्ट में ओपन कर रहा हूं। तो देखिएगा आप, देखिए थ्री माइनस एक्स लिखा, ब्रैकेट लगाया। देखिए आप जैसे ही थ्री माइनस एक्स लिखेंगे, रिस्पेक्टिव रो रिस्पेक्टिव कॉलम को आप छुपा लें। अब जो बचा है तो इन दोनों का मल्टीप्लाई करें और माइनस लिख के इन दोनों का मल्टीप्लाई करें तो आपका आंसर आएगा। चलिए देखते हैं भाई, मैंने फोर का वन में किया minus four, four minus x तो माइनस फोर एक्स, इधर आया आपका माइनस एक्स माइनस वन तो प्लस एक्स हो जाएगा, और इधर माइनस एक्स माइनस एक्स तो प्लस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब दूसरे टर्म में इधर माइनस लगेगा। आप लोग ये चीज ध्यान देना कि अगर आपका इधर माइनस टू होता तो माइनस माइनस इधर प्लस टू हो जाता, इधर प्लस है इसलिए इधर माइनस ही आएगा। इधर माइनस साइन है बाय डिफॉल्ट है, इधर आपको साइन के साथ वैल्यू रखना है। ठीक है, इधर माइनस टू लिखा तो ब्रैकेट लगाया, देखो अब ये वाला हो गया आपका। ठीक है, चलिए अब ये वाला देखते हैं। अब जैसे ही आपका ये वाला हुआ, मैंने दो टू लिखा तो देखो रिस्पेक्टिव रो और रिस्पेक्टिव कॉलम को मैं हाइड कर लूंगा। ये वाला आपका इसमें मल्टीप्लाई होगा टू का और इधर होगा इसका मल्टीप्लाई, ठीक है। चलिए देखते हैं, two minus one minus two, two minus x minus two x, इधर माइनस और माइनस, देखिए इधर माइनस है और बीच में माइनस आना था तो माइनस और माइनस आपका प्लस टू हो जाएगा। अब तीसरी बार में इधर प्लस लगेगा और फिर टू आएगा क्योंकि ये टू है इधर। तो अब जैसे ही इधर टू आया तो अब देखिए अब क्या आएगा आपका, इधर टू आया तो अब मैंने इस रो और इस कॉलम को हाइड कर लिया, इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा माइनस इन दोनों का मल्टीप्लाई होगा, ठीक है। तो देखिए two minus four minus eight हो गया, इधर माइनस और माइनस प्लस हो जाएगा तो टू फोर एट प्लस का एट आएगा और प्लस और माइनस हो जाएगा वो तो माइनस टू एक्स आएगा, ठीक है। इधर इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो अब देखो आप ब्रैकेट ओपन करो तो देखो इधर कितना है, देखो ये माइनस फोर एक्स और प्लस एक्स, तो देखो थ्री माइनस एक्स मैंने जो तो लिख दिया, इधर minus four x plus x, ठीक है एक बार चेक कर लेते हैं। देखो हाँ इसका माइनस माइनस प्लस फोर भी तो आएगा ना इसमें, तो देखो माइनस माइनस प्लस फोर आया तो फोर से फोर कैंसिल हो गया। इधर आपका जो आया देखो माइनस थ्री एक्स आया और प्लस एक्स स्क्वायर आया, ठीक है। अब माइनस इधर देखो टू से टू गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, प्लस का फोर एक्स आया आपका, इधर एट से एट कैंसिल हुआ, minus plus minus four x आया इज इक्वल टू जीरो। आपका फोर एक्स से फोर एक्स कैंसिल। अब एक चीज अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं तो एक चीज देखिए आप, इन दोनों में अगर x कॉमन ले लें माइनस का, तो देखो थ्री माइनस एक्स तो पहले से था, अगर मैंने माइनस एक्स कॉमन लिया तो इधर प्लस का थ्री हो गया और इधर माइनस एक्स हो गया, इक्वल टू जीरो हो गया। तो देखो minus x into three minus x का whole square is equal to zero आया। इधर से x की दो वैल्यू आएंगी, आप x को कैंसिल नहीं कर सकते, एक x की वैल्यू आपकी जीरो भी आएगी, वो वैल्यू आपको ध्यान देना है क्योंकि कभी-कभी क्वेश्चन में आपको दो आंसर दिए रहेंगे, जीरो भी और थ्री भी, उसमें तीसरा ऑप्शन दिया रहेगा बोथ ऑफ देम और तीसरा दिया रहेगा, चौथा दिया रहेगा नन ऑफ देम। तो आपको वो चीज ध्यान रखना है, आपको x कैंसिल नहीं कर सकते आप। और दूसरा जो आपकी वैल्यू आएगी वो x is equal to three आएगी। ये आपके आंसर रहेंगे। क्लियर है क्वेश्चन? एक बार आप फिर अपने एंड से ट्राई कीजिएगा जिसको नहीं बना है, और उस, अगर आपको फिर भी कोई दिक्कत होती है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं आपको आंसर रिप्लाई जरूर दूंगा। चलिए तो अब नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं टॉपिक अपना।
Minors and cofactors. देखिए मेरी राइटिंग पे मत जाना कोई, ठीक है ना, मुझे बुरा लग जाएगा। चलिए ठीक है, देखिए अब माइनर और कोफैक्टर होते क्या हैं, मैं आपको एक एग्जांपल लेता हूं और उसके थ्रू आपको समझाता हूं कि माइनर और कोफैक्टर आपको फाइंड कैसे करना है, ठीक है। देखिए माइनर जो होता है वो आपकी, उसको आप बोल सकते हो डिटर्मिनेंट की वैल्यू होती है। वो माइनर जो होता है वो डिटर्मिनेंट की वैल्यू होती है। चलिए इसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन एम आई जे से। यहाँ पे आई और जे क्या है, आई नंबर ऑफ रो है, मतलब जो रो, जिस रो का अपन को माइनर निकालना है वो रो रहेगी, और जे जो रहेगा वो कॉलम रहेगा कि किस कॉलम का अपन को, मतलब किस रो और किस कॉलम का माइनर निकालना है। माइनर एक चीज याद रखना, माइनर पूरे डिटर्मिनेंट का नहीं होता है। माइनर जो होगा आपका पर्टिकुलर एक डिटर्मिनेंट के एलिमेंट का माइनर होगा। क्लियर है? देखिए मैं आपको एक मैट्रिक्स देता हूं, एक एग्जांपल लेते हैं, उसी से समझते हैं। देखिए one two three two zero one minus one two three, ठीक है। ये मा-, ये आपका एक मैट्रिक्स है। इसमें आपको अगर माइनर निकालना है तो देखिए जैसे मैंने आपको बोला कि वन का माइनर निकालना है, तो मैं इसको लिखूंगा कि डिनोट कैसे करूंगा, एम वन वन, मतलब फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम का माइनर अपन को चाहिए। मैं इसलिए बोला था आपसे माइनर पर्टिकुलर एक किसी एलिमेंट का होता है, उस पूरे मैट्रिक्स का नहीं होता है, ठीक है। चलिए जैसे मुझे एम आई जे निकालना है तो मैं क्या करूंगा, जैसे जैसे डिटर्मिनेंट निकालने के लिए क्या करते थे, देखिए पर्टिकुलर रो, करस्पॉन्डिंग रो और करस्पॉन्डिंग कॉलम को आप हाइड करिएगा। इसके बाद आप इसका क्या बचा भाई, ये टू बाई टू का डिटर्मिनेंट बचा है, तो आप इसको सॉल्व कर लो। देखो zero minus three zero minus two, तो जो आपकी वैल्यू आएगी वो आएगी माइनस टू, ठीक है। चलिए एक और निकाल के देखते हैं। जैसे एम माइनर आपको किसका निकालना है, माइनर बोलो आप, जैसे मैंने बोला जीरो का, तो एम टू टू, भाई सेकंड रो सेकंड कॉलम, इसका माइनर आपको निकालना है, तो आप क्या करोगे, देखो आपने क्या किया, रो और कॉलम को हाइड किया। अब आपका क्या बचा, देखो वन थ्री माइनस वन और टू, तो आपका कितना है two minus minus plus three is equal to कितना है आपका फाइव आया। ठीक है, इस टाइप से आपको जितने भी कोई भी रो कोई भी कॉलम का माइनर निकालना हो आप सारे माइनर निकाल सकते हैं। आप लोगों के लिए होमवर्क है कि आप लोग सारे माइनर निकालना, जैसे मैंने आपको दो सिखाए हैं ऐसे आप लोग माइनर निकालना और मुझे कमेंट सेक्शन में आंसर देना उसके। ठीक है, चलिए अब मैं बात करता हूं कोफैक्टर की। कोफैक्टर को मैं जनरली जो डिनोट करता हूं वो सी आई जे से करता हूं। अलग अलग बुक्स में आपको अलग अलग नोटेशन दिया होगा इसका, लेकिन नोटेशन से कोई मतलब नहीं है। आई जे मतलब क्या हुआ, same number of row and number जो रो रहेगी और कॉलम रहेगा वो आपको उसका कोफैक्टर का निकालने के लिए। इसका जो फॉर्मूला होता है वो सिंपल से इतना होता है कि माइनस वन की power i plus j into M I J. मतलब क्या हुआ, इसका मतलब समझिए आप लोग। आपका जो भी माइनर निकलेगा, माइनर आप निकालोगे, उसके बाद किस रो का और किस कॉलम का माइनर पूछा है उन दोनों को आप ऐड कर दोगे। जिसमें आपको एग्जांपल देता हूं, चलिए ठीक है, कोई एग्जांपल एम वन वन निकाला था अपन ने, मैं सी वन वन निकालता हूं, मतलब जो वन का माइनर है वो वन वन निकालता हूं। तो माइनर क्या आएगा भाई, माइनस वन की पावर, रो कौन सी है, फर्स्ट रो है, और कॉलम कौन सा है, फर्स्ट कॉलम है, तो वन प्लस वन, और एम आई जे मतलब एम वन वन कितना निकाला था, माइनस टू निकाला था, तो माइनस टू इंटू, तो इसका कोफैक्टर कितना निकला, देखो वन प्लस वन टू की पावर है तो वो प्लस में हो जाएगा, प्लस वन हो जाएगा इंटू माइनस टू, तो ये माइनस टू ही रहेगा। अब मैं निकालता हूं सी टू टू का माइनर, तो देखो माइनस वन की पावर टू प्लस टू कितना हो जाएगा, फोर इंटू फाइव, तो कितना होगा, फाइव ही आएगा। अगर मैं देखो मैं आपको एक बता देता हूं आपको क्या होगा, किसमें नेगेटिव आएगा, बस आपको सिर्फ उतना ही याद रखना है, बाकी आप जब एक बार ट्राई करोगे तो आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए आपका जो स्क्वायर बन रहा है वाला, ए के वाली वैल्यू, ए के वाली वैल्यू, ए के वाली वैल्यू और ए के वाली वैल्यू, इन चार वैल्यू में आपको साइन चेंज करना पड़ेगा माइनर निकालने के बाद, बाकी सारी वैल्यू सेम रहेंगी। क्यों रहेंगी वो भी बताता हूं आपको। देखिए इधर क्या है जी, वन वन है, इधर क्या है जी, वन टू है, वन थ्री है, टू वन है, टू टू है, टू थ्री है, मतलब सेकेंड रो थर्ड कॉलम। इधर थ्री वन है, थ्री टू है और थ्री थ्री है। अब आप कैलकुलेट कीजिए, देखो वन प्लस वन टू अपने इवन नंबर है, इवन नंबर में जो माइनस की पावर होती है वो प्लस की हो जाती है। ऑड नंबर देखो two plus one three odd power, two plus one three odd power, two plus three five odd power और three plus two five odd power. मतलब ऑड पावर वाले जितने भी रहेंगे सिर्फ उनके ही साइन चेंज होंगे और बाकी जितने जैसे जो माइनर आए हैं वही के वही कोफैक्टर अपने सेम आएंगे। ठीक है, आप लोग ट्राई कीजिएगा, अगर फिर भी कहीं दिक्कत आती है तो आप लोग बता देना, आगे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो और आपको समझा दूंगा। चलिए नेक्स्ट, देखिए अब जो आगे आपको निकालना है वो है एडजॉइंट। ठीक है, एडजॉइंट को ए डी जे से रिप्रेजेंट करते हैं। एडजॉइंट क्या होता है? आपको एडजॉइंट जो होगा, एडजॉइंट होता है आपका ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर। आप लोगों को क्या करना है, आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुनिए। आप लोग जो पहला पेज रहेगा आपका, दो पेज आप लोग बिल्कुल छोड़ देना ब्लैंक, उसके बाद आप लिखना चालू करना, क्योंकि जितने भी आपके फॉर्मूले हैं, जितने भी आपको मैं फॉर्मूले बता रहा हूं, वो सारे फॉर्मूले मुझे फ्रंट पेज पे लिखे हुए चाहिए। जैसे ही आप कोई रिवीजन करने के लिए कोई चैप्टर खोलेंगे तो आपको फ्रंट पेज पे ही सारे फॉर्मूले एक साथ मिल जाएंगे, आपको ढूंढना नहीं पड़ेगा। ठीक है, चलिए देखिए, मैंने आपको ट्रांसपोज बताया था कि भाई जो रो होती है उनको कॉलम बना देते हैं, जो कॉलम होते हैं उनको रो बना देते हैं। तो देखिए अभी आपने क्या किया था इसके पहले, इधर मैंने पहले माइनर निकाला, माइनर के बाद मैंने कोफैक्टर निकाला। कोफैक्टर सारे निकलेंगे, हर एक वैल्यू का कोफैक्टर निकलेगा, हर एक एलिमेंट का कोफैक्टर निकलेगा, नौ कोफैक्टर निकलेंगे। उनको मैं उन जो एलिमेंट है उनकी जगह पे कोफैक्टर का एक मैट्रिक्स बन जाएगा। उस मैट्रिक्स को बनाने के बाद आपको सिंपली उसका ट्रांसपोज लेना है, वो आपका एडजॉइंट हो जाएगा। जो कोफैक्टर निकलेंगे उसका ट्रांसपोज लेना है, तो जो रो रहेगी वो कॉलम बन जाएगी, जो कॉलम रहेगी वो रो बन जाएगी। तो वैसे ही आपका वो एडजॉइंट बन जाएगा, वो उसको बोलेंगे एडजॉइंट ऑफ अ मैट्रिक्स। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन करेंगे तो आपको मैं पूरा सब कुछ क्लियर करवा दूंगा। एडजॉइंट के बाद अब बात करते हैं इनवर्स की, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स। ठीक है, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स क्या हुआ, इनवर्स का फॉर्मूला क्या होता है, आपको ये फॉर्मूला याद रखना है इनवर्स का। इनवर्स को इनवर्स को देखो, या तो ए इनवर्स से या ए डैश से, नहीं, इनवर्स को सिर्फ ए इनवर्स से ही रिप्रेजेंट करते हैं। A inverse is equal to आपका हो जाएगा एडजॉइंट ऑफ ए अपॉन में डिटर्मिनेंट ए। आपको अगर मैं किसी मैट्रिक्स का इनवर्स निकालने के लिए बोल रहा हूं तो आपको क्या-क्या निकालना पड़ेगा, ध्यान से सुनना। सबसे पहले आपको माइनर निकालना पड़ेगा, माइनर के बाद आपको कोफैक्टर निकालना पड़ेगा, कोफैक्टर निकालने के बाद उसका ट्रांसपोज निकालना पड़ेगा। जो ट्रांसपोज होगा उसका वो होगा एडजॉइंट ए। और जो सबसे पहले आपको इनिशियल मैट्रिक्स दिया हुआ था उसका डिटर्मिनेंट वैल्यू निकालना है, उसको आप जब इसे डिवाइड करोगे एडजॉइंट ए में, तब आपका वो इनवर्स निकलेगा। ठीक है, चलिए अब एक काम करते हैं, क्वेश्चन देखते हैं, कोई क्वेश्चन है क्या? हम्म, चलिए ठीक है, एक मैं क्वेश्चन लेता हूं उससे आपको क्लियर करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन में आपका एक टू बाई टू का मैट्रिक्स लेता हूं। क्वेश्चन है आपका वन टू थ्री फोर, ठीक है। सबसे पहले मैं इसकी क्या निकालूंगा, माइनर निकालूंगा। माइनर निकालने के लिए भाई M one one, M one two, M two one और एम टू टू, ये चार आपको माइनर निकालना है, ठीक है। सबसे पहले तो आप ये चार माइनर निकालो। माइनर एम वन वन मतलब क्या हुआ, मैंने इसको और इसको हाइड किया, क्या आया, फोर आया, फोर लिख दिया। उसके बाद इधर वन आ गया, ठीक है। उसके बाद टू का माइनर एम वन टू निकालना है तो टू का माइनर निकालेंगे तो भाई इसको और इसको हाइड करेंगे कितना आएगा, थ्री आएगा। उसके बाद एम टू वन इसका माइनर निकालना है तो इसका कितना आएगा, टू आएगा, और इधर क्या आएगा, वन आएगा। तो ये तो होगा अपने माइनर। उसके बाद को फैक्टर कैसे निकलेंगे, को फैक्टर निकालना तो भाई C one one, C one two, C two one और सी टू टू, ये चार आपको कोफैक्टर निकालना है। देखिए थ्री बाई टू का भी मैट्रिक्स हो सकता है, सॉरी थ्री बाई टू बोल रहा हूँ, थ्री बाई थ्री का भी आएगा, फोर बाई फोर का भी हो सकता है, किसी का भी हो सकता है। तो वो थ्री बाई थ्री का आपको जब क्वेश्चन डिस्कस करेंगे तब बताऊंगा, अभी मैं एक एग्जांपल समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। चलिए C one one, one plus one two, positive value होगी तो फोर का फोर ही होगा, वन टू थ्री होगा, माइनस वन की पावर थ्री माइनस वन होता है, और माइनस वन इंटू थ्री तो कितना हो जाएगा, माइनस थ्री हो जाएगा। सी टू वन थ्री की पावर है, साइन चेंज होगा तो टू का माइनस टू हो जाएगा, और टू टू फोर की पावर है, प्लस होगा तो वन, ठीक है। चलिए ये आपके होगा कोफैक्टर। अब इधर एक काम करता हूं, पहले मॉड इसका मतलब डिटर्मिनेंट की वैल्यू निकालते हैं, उसको मॉड ए भी बोलते हैं। तो उसका कितना आएगा, फोर वन जा फोर माइनस थ्री टू जा सिक्स, तो कितना होगा, माइनस टू आएगा आंसर, आंसर आएगा आपका। आप लोग इसको ध्यान रखना, ठीक है। आगे देखते हैं, अब मैं इसका क्या निकालने वाला हूं, ट्रांसपोज निकालना है अपन को, सॉरी एडजॉइंट निकालना है। एडजॉइंट के लिए पहले कोफैक्टर का एक जो आपका डिटर्मिनेंट बन रहा है, वो मैट्रिक्स बन रहा है, वो लिखिए फोर माइनस थ्री माइनस टू और वन निकला, ठीक है। अब इसका मैं एडजॉइंट निकालूंगा, adjoint of A is equal to क्या हो जाएगा, ट्रांसपोज ऑफ कोफैक्टर होता है, तो इसका कोफैक्टर, सॉरी हाँ, ट्रांसपोज ऑफ को कोफैक्टर का जो मैट्रिक्स होता है उसका, तो इसका कितना हो जाएगा, फोर माइनस थ्री माइनस टू और वन, ये आपका हो गया एडजॉइंट ए। अब इनवर्स निकालना है तो इनवर्स क्या निकलेगा भाई, एडजॉइंट ए, तो फोर माइनस टू माइनस थ्री और वन, अपॉन में कितना आएगा भाई, देखो डिटर्मिनेंट की वैल्यू कितनी आई थी, माइनस टू आई थी, तो डिटर्मिनेंट की वैल्यू अपॉन में माइनस टू आएगी। तो आप इसको अगर पूरा लिखेंगे तो ए इनवर्स जो मैट्रिक्स आएगा इनवर्स में, इन मैट्रिक्स होगा वो कितना होगा आपका माइनस टू, डिवाइड करो सारे से तो इधर का वन आ जाएगा, इसका प्लस थ्री बाई टू होगा और इसका माइनस वन बाई टू होगा। ये आपका रहेगा आंसर। क्लियर है क्वेश्चन? चलिए वेरी गुड। तो अभी आज अपन ने क्या क्या पढ़ा है आप वो सुन देखिए। पहले सबसे पहले अपन ने माइनर निकालना सीखा, उसके बाद उसका कोफैक्टर निकालना सीखा, कोफैक्टर के बाद उसका एडजॉइंट निकालना सीखा, एडजॉइंट के बाद आपने उसका इनवर्स निकालना सीखा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट वीडियो में अपन जो करने वाले हैं वो रहेगा आपका गॉस जॉर्डन मेथड से एलिमेंट्री ट्रांसफॉर्मेशन करेंगे, रो ऑपरेशन और कॉलम ऑपरेशन क्या होते हैं वो समझेंगे, और एक अपना गॉस जॉर्डन मेथड से भी अपना इनवर्स निकालते हैं वो कैसे निकालते हैं वो सीखेंगे। ठीक है, चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों। बस एक रिक्वेस्ट है आपसे, अगर आपको थोड़ा बहुत भी समझ में आ रहा है या फिर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।